नूह हिंसा मामले में शुक्रवार तक 102 एफआईआर दर्ज कर 202 आरोपियों को गिरफ्तार किया जा चुका है और दो आरोपियों को और रिमांड पर लिया गया है, जिससे रिमांड पर चल रहे आरोपियों की संख्या 21 हो गई है। पकड़े गए आरोपियों में सभी हिंसा में शामिल पाए गए, लेकिन हिंसा के मास्टरमाइंड की पहचान कर अभी गिरफ्तारी करना बाकी है। मेवात के नूह में 31 जुलाई को जलाभिषेक यात्रा के दौरान हुई हिंसा के बाद जिले में शांति व्यवस्था फिर से पटरी पर आने लगी है। चार दिनों में कोई अप्रिय घटना नहीं हुई, ये राहत की बात रही। और शुक्रवार को जुम्मे की नमाज मुस्लिम समुदाय के लोगों ने प्रशासन की अपील पर घरों में ही की। पूरे जिले में ईदगाह मस्जिद के बाहर अर्धसैनिक बल तैनात रहा और इस मामले में अब तक कुल 202 लोगों को गिरफ्तार किया गया है और 102 एफआईआर दर्ज की गई हैं। फिलहाल यहां कई हिस्सों में इंटरनेट सेवा बंद है। दोपहर 12 बजे से 3 बजे तक 3 घंटे के लिए छूट दी गई। इन बाजारों में सन्नाटा छाया हुआ था। और पीयूष इस पे ज्यादा जानकारी देंगे। पीयूष, अब तक 200 से ज्यादा गिरफ्तारियां, 100 से ज्यादा एफआईआर, चार दिन बाद भी अभी किस तरह के हालात हैं?
करीब अभी तक अगर हम बात करें नूह इलाके जहां पे पत्थरबाजी हुई थी वहीं पे तमाम जो अवैध दुकानें हैं उनको जमींदोज किया जा रहा है। तमाम जो प्रशासन के अधिकारी हैं वहां पे मौजूद हैं, यानी कि जिस स्थान पर यात्रा पर पथराव किया गया था वहां भी कई जो अवैध निर्माण हैं, अवैध दुकानें थी वो मौजूद थी। करीब 45 अभी तक जो जानकारी मिल रही है, करीब 45 जो अवैध निर्माण है या यूं कहें कि दुकानें हैं उनको तोड़ा जा चुका है और सात जगहों पे कहीं ना कहीं ये कार्रवाई होगी। नूह के अलग अलग इलाकों में सात ऐसी जगहों को प्रशासन ने चिन्हित किया चिन्हित किया है। इसके साथ ही अर्धसैनिक बल के जो तमाम जवान हैं वो कहीं ना कहीं वहां पे तैनात हैं। हालांकि इस कार्रवाई के दौरान कहीं ना कहीं तमाम विरोध जो है वो भी देखने को मिला। कई लोगों ने इस बुलडोजर की कार्रवाई का विरोध किया, लेकिन जिस तरीके से यात्रा पर उस दौरान आपने देखा कि किस तरीके से पथराव किया गया और कई लोग उस यात्रा में जो शामिल थे वो घायल हो गए, कई पुलिसकर्मी घायल हो गए और निश्चित रूप से खट्टर सरकार पर तमाम जो सवाल है वो उठ रहे थे। खासतौर पे vhp भी सवाल उठा रही थी, लेकिन जिस तरीके से अब कार्रवाई शुरू हुई है निश्चित रूप से एक बड़ी कार्रवाई haryana सरकार जरूर कर रही है और haryana सरकार की यही कोशिश है कि किस तरीके से नूह में शांति व्यवस्था को कायम कराया जा सके और निश्चित रूप से अवैध जो निर्माण है वो फिलहाल अभी haryana सरकार के निशाने पर है।
ठीक, हम्म, ठीक है, बहुत शुक्रिया पीयूष इस तमाम जानकारी के लिए।